हेलो दोस्तों, STOCK MARKET STV के एक नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। Swing Trade Opportunity के इस वीडियो में आज हम चार स्टॉक्स के बारे में बात करने वाले हैं और जानने वाले हैं कि उनमें कैसा मौका बन रहा है। दोस्तों, आपसे मेरा सिर्फ इतना अनुरोध है कि आप इस वीडियो को पूरा देखें और अंत तक देखें।
इससे पहले कि हम आगे बढ़े, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। इसके साथ ही अगर आपको यह वीडियो पसंद है और यह जानकारी पूर्ण लगता है तो इस वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करें।
तो आज का हमारा पहला स्टॉक ICICI Securities लिमिटेड है। ये 25,455 करोड़ की मार्केट कैप वाली एक स्मॉल कैप कंपनी है। ये स्टॉक बुधवार 14 अगस्त 2024 को 2.51% यानी कि उन्नीस रुपए और पचहत्तर पैसे बढ़कर आठ सौ पाँच रुपए और पैंसठ पैसे पर बंद हुआ है और तकनीकी तौर पर ये स्टॉक स्ट्रांग होता हुआ भी नजर आ रहा है। स्टॉक का बावन वीक हाई आठ सौ छियासठ रुपए और पैंतालीस पैसे है और बावन वीक लो छह सौ सात रुपए और पचासी पैसे है। स्टॉक ने हाल के दिनों में सात सौ तेईस रुपए के आसपास support लेने के बाद अब अप मूव के इंडिकेशन दिखाना शुरू किया है। अब जो इसका टारगेट निकल के सामने आ रहा है वो है इसका पहला resistence आठ सौ बारह रुपए और पैंतीस पैसे, इसका दूसरा resistence आठ सौ अड़तीस रुपए और पचानवे पैसे और इसका तीसरा resistence आठ सौ छियासठ रुपए और पैंतालीस पैसे। अगर यह स्टॉक अपना अप मूव कंटिन्यू रख पाता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन levels को भी टच करते हुए या इन levels से भी ऊपर जाते हुए नजर आ सकता है। और अगर ये स्टॉक इस लेवल से नीचे की तरफ जाता है तो इसका पहला support होगा सात सौ उनासी रुपए और पैंसठ पैसे, इसका दूसरा support होगा सात सौ बयालीस रुपए और चालीस पैसे और इसका तीसरा support होगा सात सौ ग्यारह रुपए और सत्तर पैसे। दोस्तों, यह स्टॉक यहां से सीधा ऊपर की तरफ जा सकता है या इस स्टॉक में यहां से थोड़ी सी रिट्रेसमेंट भी आ सकता है। तो मेरे हिसाब से इस स्टॉक में एक या दो परसेंट या फिर फर्स्ट support पे स्टॉप लॉस रख के लास्ट क्लोजिंग प्राइस से थोड़ा ऊपर नीचे या तो फिर इस स्टॉक में अगर कोई भी रिट्रेसमेंट आता है तो उस रिट्रेसमेंट में अपने एनालिसिस के हिसाब से एंट्री बनाया जा सकता है। तो आज का हमारा दूसरा स्टॉक SBFC Finance लिमिटेड है। ये आठ हजार सात सौ छत्तीस करोड़ की मार्केट कैप वाली एक स्मॉल कैप कंपनी है। ये स्टॉक बुधवार चौदह अगस्त दो हज़ार चौबीस को तीन दशमलव आठ सात परसेंट यानी कि तीन रुपए और पंद्रह पैसे बढ़कर चौरासी रुपए और इकसठ पैसे पर बंद हुआ है और तकनीकी तौर पर ये स्टॉक स्ट्रांग होता हुआ भी नजर आ रहा है। स्टॉक का बावन वीक हाई अट्ठानवे रुपए है और बावन वीक लो बहत्तर रुपए और चालीस पैसे है। स्टॉक ने हाल के दिनों में अस्सी रुपए के आसपास support लेने के बाद अब अप मूव के इंडिकेशन दिखाना शुरू किया है। अब जो इसका टारगेट निकल के सामने आ रहा है वो है इसका पहला resistence पचासी रुपए और पांच पैसे, इसका दूसरा resistence अट्ठासी रुपए और तीस पैसे और इसका तीसरा resistence इक्यानवे रुपए और नब्बे पैसे।
अगर यह स्टॉक अपना अप मूव कंटिन्यू रख पाता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन levels को भी टच करते हुए या इन levels से भी ऊपर जाते हुए नजर आ सकता है। और अगर ये स्टॉक इस लेवल से नीचे की तरफ जाता है तो इसका पहला support होगा उनासी रुपए और नब्बे पैसे, इसका दूसरा support होगा पचहत्तर रुपए और नब्बे पैसे और इसका तीसरा support होगा बहत्तर रुपए और पैंतालीस पैसे। दोस्तों, यह स्टॉक यहां से सीधा ऊपर की तरफ जा सकता है या इस स्टॉक में यहां से थोड़ी सी रिट्रेसमेंट भी आ सकता है। तो मेरे हिसाब से इस स्टॉक में एक या दो परसेंट या फिर फर्स्ट support पे स्टॉप लॉस रख के लास्ट क्लोजिंग प्राइस से थोड़ा ऊपर नीचे या तो फिर इस स्टॉक में अगर कोई भी रिट्रेसमेंट आता है तो उस रिट्रेसमेंट में अपने एनालिसिस के हिसाब से एंट्री बनाया जा सकता है। तो आज का हमारा तीसरा स्टॉक BCL Industries limited है। ये एक हजार सात सौ इक्यानवे करोड़ की मार्केट कैप वाली एक स्मॉल कैप कंपनी है। ये स्टॉक बुधवार 14 अगस्त 2024 को चार दशमलव दो तीन परसेंट यानी कि दो रुपए और सत्तावन पैसे बढ़कर तिरसठ रुपए और अट्ठाईस पैसे पर बंद हुआ है और तकनीकी तौर पर ये स्टॉक स्ट्रांग होता हुआ भी नजर आ रहा है। स्टॉक का बावन वीक हाई छियासी रुपए और तीस पैसे है और बावन वीक लो चवालीस रुपए और इकतालीस पैसे है। स्टॉक ने हाल के दिनों में पचपन रुपए के आसपास support लेने के बाद अब अप मूव के इंडिकेशन दिखाना शुरू किया है। अब जो इसका टारगेट निकल के सामने आ रहा है वो है इसका पहला resistence पैंसठ रुपए और अस्सी पैसे, इसका दूसरा resistence सत्तर रुपए और पचास पैसे और इसका तीसरा resistence छिहत्तर रुपए और पांच पैसे। अगर यह स्टॉक अपना अप मूव कंटिन्यू रख पाता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन levels को भी टच करते हुए या इन levels से भी ऊपर जाते हुए नजर आ सकता है। और अगर ये स्टॉक इस लेवल से नीचे की तरफ जाता है तो इसका पहला support होगा साठ रुपए और पचपन पैसे, इसका दूसरा support होगा पचपन रुपए और पचहत्तर पैसे और इसका तीसरा support होगा पचास रुपए और नब्बे पैसे। दोस्तों, यह स्टॉक यहां से सीधा ऊपर की तरफ जा सकता है या इस स्टॉक में यहां से थोड़ी सी रिट्रेसमेंट भी आ सकता है। तो मेरे हिसाब से इस स्टॉक में एक या दो परसेंट या फिर फर्स्ट support पे स्टॉप लॉस रख के लास्ट क्लोजिंग प्राइस से थोड़ा ऊपर नीचे या तो फिर इस स्टॉक में अगर कोई भी रिट्रेसमेंट आता है तो उस रिट्रेसमेंट में अपने एनालिसिस के हिसाब से एंट्री बनाया जा सकता है। तो आज का हमारा चौथा stock UTI asset management company limited है। ये तेरह हजार सोलह करोड़ की मार्केट कैप वाली एक स्मॉल कैप कंपनी है। ये स्टॉक बुधवार 14 अगस्त 2024 को एक दशमलव आठ चार परसेंट यानी कि अठारह रुपए और अस्सी पैसे बढ़कर एक हजार चालीस रुपए और साठ पैसे पर बंद हुआ है और तकनीकी तौर पर ये स्टॉक स्ट्रांग होता हुआ भी नजर आ रहा है। स्टॉक का बावन वीक हाई एक हजार एक सौ बारह रुपए है और बावन वीक लो सात सौ इकतीस रुपए और बीस पैसे है। स्टॉक ने हाल के दिनों में नौ सौ सत्तर रुपए के आसपास support लेने के बाद अब अप मूव के इंडिकेशन दिखाना शुरू किया है। अब जो इसका टारगेट निकल के सामने आ रहा है वो है इसका पहला resistence एक हजार पचास रुपए और बीस पैसे, इसका दूसरा resistence एक हजार नवासी रुपए और पचानवे पैसे और इसका तीसरा resistence एक हजार एक सौ इकतीस रुपए और पच्चीस पैसे। अगर यह स्टॉक अपना अप मूव कंटिन्यू रख पाता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन levels को भी टच करते हुए या इन levels से भी ऊपर जाते हुए नजर आ सकता है। और अगर ये स्टॉक इस लेवल से नीचे की तरफ जाता है तो इसका पहला support होगा नौ सौ छियानवे रुपए और दस पैसे, इसका दूसरा support होगा नौ सौ उनतालीस रुपए और चालीस पैसे और इसका तीसरा support होगा आठ सौ बानवे रुपए और पच्चीस पैसे। दोस्तों, यह स्टॉक यहां से सीधा ऊपर की तरफ जा सकता है या इस स्टॉक में यहां से थोड़ी सी रिट्रेसमेंट भी आ सकता है। तो मेरे हिसाब से इस स्टॉक में एक या दो परसेंट या फिर फर्स्ट support पे स्टॉप लॉस रख के लास्ट क्लोजिंग प्राइस से थोड़ा ऊपर नीचे, या तो फिर इस स्टॉक में अगर कोई भी रिट्रेसमेंट आता है तो उस रिट्रेसमेंट में अपने एनालिसिस के हिसाब से एंट्री बनाया जा सकता है। दोस्तों, यह वीडियो केवल और केवल एजुकेशनल पर्पस के लिए है, इनमें कोई बाई, सेल या होल्ड की सलाह नहीं है। आपको व्यापार करने से पहले अपने वित्तीय सलाहकार से परामर्श करने की सलाह दी जाती है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, हम मिलेंगे हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।